अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to food with Nimra channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत ही मज़े में होंगे और मेरी वीडियोस को एंजॉय कर रहे होंगे। अभी मैं अपने लिए Club Sandwich बना रही थी तो सोचा आप लोगों के लिए वीडियो रिकॉर्ड कर लेती हूँ। बहुत ही ईजी से और बहुत ही मज़ेदार से Club Sandwich की recipe share करूँगी। और वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल पे न्यू है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि उससे मेरी न्यू न्यू रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए। चलिए आप और इस टाइम मुझे बहुत तेज़ की भूख लग रही है तो जल्दी से अब मैं Club Sandwich की recipe बना लेती हूँ और आप लोगों के साथ उसकी recipe share कर देती हूँ। तो अब अपनी recipe के इंग्रेडिएंट्स नोट डाउन करते हैं।
Recipe को स्टार्ट करते हैं। एक फ्राई पैन के अंदर मैंने टू टेबल स्पून ऑयल ऐड किया है और चिकन की क्वांटिटी पे आप लोग इग्नोर कीजिए क्योंकि मैं यहाँ पे एक ही सैंडविच बना रही हूँ। और अभी मैंने फ्लेम ऑन नहीं की है क्योंकि मैं तमाम स्पाइसेस वगैरह ऐड करने के बाद फ्लेम ऑन करूँगी। स्पाइसेस को मैं अपने अंदाजे से ऐड कर रही हूँ। लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे वन फोर टी स्पून, काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे वन फोर टी स्पून, चाट मसाला पाउडर ऐड करेंगे वन फोर टी स्पून और जर्दे का रंग मैंने वन फोर टी स्पून से कम ऐड किया है। और चिली सॉस भी हम ऐड करेंगे half tea spoon, soya sauce add करेंगे हाफ़ टी स्पून और हाफ़ टी स्पून ही विनेगर ऐड करेंगे और वन फोर्थ कप के बराबर आपने इसमें पानी शामिल कर देना है और वन फोर टी स्पून कुटी हुई मिर्चें ऐड करने के बाद आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसकी फ्लेम ऑन कर देंगे। तकरीबन आपने छः से सात मिनट इसको कुक करना है अच्छे से। और इस recipe को आप लोग डबल से ट्रिपल करके बना सकते हैं। जितनी आपकी चिकन की क्वांटिटी होगी उतनी ही आपने स्पाइसेस ऐड करने हैं इसमें। सात से आठ मिनट बाद हमारा चिकन रेडी हो चुका है। जो पानी था उसी में हमारा चिकन अच्छे से कुक हो जाएगा और एक्स्ट्रा जो भी इसके अंदर मॉइस्चर वगैरह होगा वो आपने सारा सुखा देना है। Club Sandwich की Salad को रेडी करते हैं। टू टेबल स्पून मेयोनीज़ के अंदर मैंने हाफ़ कप से कम गोभी को ऐड करेंगे। यहाँ पर मैं एक सैंडविच बना रही हूँ तो उसी हिसाब से मैंने चीज़ें ली हैं। शिमला मिर्च टू टेबल स्पून ऐड करेंगे और ये बिल्कुल फाइन चॉप्ड हुई हुई हैं। और अगर आप लोग चाहें तो इसमें कोई और वेजिटेबल भी यूज़ कर सकते हैं और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। Salad भी हमारी रेडी हो चुकी है। अब Club Sandwich बनाने के लिए मैंने ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं चार अदद। इनको हम टोस्ट कर लेते हैं। तवे के ऊपर मैंने थोड़ा सा ऑयल ग्रीस किया है ब्रश की मदद से और फिर इसके बाद आपने पीस रख देना है। जब एक तरफ स्लाइस की साइड पे कलर आ जाएगा तो आपने दूसरी तरफ टर्न कर देना है। इसी तरीके से हम सारे सेक लेते हैं। फिर एक अदद अंडे के अंदर मैंने हस्ब ज़रूरत नमक स्प्रिंकल किया है, जिसे हम आम अंडा बनाते हैं वैसे ही करना है और इसको अच्छे से हम फेंट लेंगे। फिर तवे के ऊपर आपने ऑयल डालना है और आपने जो अंडा फेंटा हुआ था वो ऐड कर देना है।
जैसे हम अंडे को बनाते हैं सिंपल, आप लोगों ने वैसे बना लेना है। जब एक साइड इसकी अच्छे से कुक हो जाएगी तो हमने दूसरी साइड को भी अच्छे से कुक कर लेना है। और मैं यहाँ पे देख रही थी कि जो इसके अंडे की जर्दी है इसका कितना अच्छा पीला कलर है, वरना इतने ज़्यादा कोई अंडे में पीला कलर नहीं होता। जब एक साइड अंडे की अच्छे से कुक हो जाएगी तो आपने इसको फ्लिप कर देना है और दूसरी साइड को भी अच्छे से कुक कर लेंगे। अब Club Sandwich की असेंबलिंग करते हैं। सबसे पहले हमने टोस्ट हुआ हुआ स्लाइस को रखना है और इसके ऊपर जो हमने Salad ready करी थी वो स्प्रेड कर देंगे। अच्छे से स्प्रेड कीजिएगा, कोनों में भी अच्छे से करना है आपने। फिर इसके बाद दूसरा स्लाइस रखेंगे हम इसके ऊपर और इसके ऊपर थोड़ी सी हम लोग मायोनीज को ड्रिजल करके स्प्रेड कर देंगे। फिर जो हमने चिकन रेडी किया था उसको भी अच्छे से हम फैला देंगे और थर्ड स्लाइस को भी आपने रख देना है। फिर से थोड़ी सी मायोनीज को ड्रिजल करके स्प्रेड कर देंगे। आप लोग चाहें तो इसको दो लेयर में भी बना सकते हैं, मैं यहाँ ट्रिपल लेयर बना रही हूँ। फिर इसके बाद आपने खीरे के स्लाइसेस को कट करके रख देना है और अगर आप लोग चाहें तो इसमें टमाटो वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं, वो मुझे पसंद नहीं है तो मैंने ऐड नहीं करे हैं। फिर इसके बाद जो आपने अंडा बनाया था वो ऐड कर देना है और उसको मैंने इस तरीके से कट कर दिया था, जिसकी साइड्स थी वो भी मैंने इसके ऊपर ही रख दी हैं। फिर इसके बाद लास्ट स्लाइस से आपने इसको कवर कर देना है और उसको प्रेस कर देंगे। अब Club Sandwich की कटिंग करते हैं, आपने आराम से करनी है, कहीं हमारा जो सैंडविच है वो बिखर ना जाए। और ये आप लोग अभी देख लीजिए कितनी ही अच्छी इसकी लेयर्स बनी है। और ज़रूर आप लोगों ने ये ट्राई करना है और मुझे कमेंट्स में लाजमी बताना है। और आप लोग मुझे ये बताइएगा क्या आप ये पूरा सैंडविच अकेले खा सकते हैं या नहीं। मैं अपनी बात करूं तो मैं पूरा सैंडविच नहीं खा सकती, मैंने तो अपने भाई को ये पूरा आधा दे दिया था क्योंकि मुझसे इतना सारा नहीं खाया गया। इतना ये हेवी और लोडेड बनता है ना कि बस। आप लोगों ने ये सैंडविच ज़रूर ट्राई करना है और मुझे कमेंट्स में लाजमी बताना है और वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिएगा। साथ में मैंने क्रिस्पी सी फ्राइज़ भी बना ली हैं। सोचा तो मैंने ये था कि ये मैं सैंडविच पूरा खा सकती हूँ, लेकिन नहीं, मैं नहीं खा सकती, तो मैं अपने भाई के लिए बना रही थी, तो उसको तो फ्राइज़ भी चाहिए होती हैं, तो मैंने उसके लिए फ्राइज़ भी बनाई हैं। आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करके मुझे लाजमी बताना है। instagram पे भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट रेसिपी में मिलते हैं, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। रुकिए रुकिए, अगर आप चाहें तो ये दो वीडियोज़ भी देख सकते हैं यहाँ पे क्लिक करके, और चैनल भी सब्सक्राइब कीजिए अभी तक नहीं किया तो। अब अल्लाह हाफिज़।